दोस्तों स्वागत है फिर से एक नई वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बाते हैं कि अगर आपके पास है Moto G54 5G Mobile तो कैसे आप उसमें किसी भी personal application को लॉक कर पाएंगे दोस्तों आपने मोबाल में किसी भी app को आसानी से लॉक कर पाएंगे वो भी fingerprint के साथ तो कैसे दोस्तों आप को लॉक करेंगे उसके लिए दोस्तों आप अपने मोबाल की साइटिक्स में जाएंगे तो आपके मोबाल में साइटिक्स में कोई फीचर दिया नहीं है अप्लोक का आपको अपने मोबाल की प्ले स्टोर application को ओपन करना है अपको यहां पर देखने मिल जाता है उस तो सर्च बार तो सर्च बार में लिखना है अप्लोक फिंगर प्रिंट ये सेटर्च कर लेते हैं आपको मिल जाएगा ओपेन का प्सन तो आपको करने क्या है और अप्रें करना है तो यहां से मैं दोस्तो है और पर पर हम क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको एलाओ करना है यहां पर कोई भी चार रंगों का पिन बना सकते हैं यहां पर सही के मार पर टिक करेंगे फिर से आपको सेम पिन होई करना और यहां पर सही के मार पर टिक करना है प्लस के इकन में जाना है आप अपने ममाल में कुई भी एप्लिकासन लॉग कर सकते हैं माली ये फिसबुक को मैं लॉग करना जाता है में फीसबुक के समनेटीक इनेबल किया अब नीचे प्लस का अउजय पिर से एकन पड़स के ओकन पर क्लिक करेंगे अब यहां से OK करेंगे, Permissions Allow करना है, यहां पर आपको करना करेंगे, App Lock पर किली करेंगे, App Lock के Subnetic Enable करना है, फिर से OK करेंगे, फिर से आपको App Lock काफ मिलेगा, इस पर किली करेंगे, इसके Subnetic Enable करेंगे, OK कर देंगे, Allow कर देंगे, अब आपके मोबाल में, Facebook जो रहता है, वह डिंगर से बिए से बीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब करे